हेलो फ्रेंड्स इजी टु हेल्दी किचन में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है मैं कुंजन आज फिर एक रेसेपी के साथ तो आज मैं बनाने वाली हूं चिकन चिली यह बिथवोन है और बहुत ही आसान तरीके से आज हम लोग इसे बनाएंगे और बहुत ही टेस्टी के बनने वाला है तो चलिए फिर इसे ट्राइ करते हैं बनाना और चीली को दो तरीके से बना सकते हैं फ्रेंड्स एक तो बोनलेस बनाते हैं उसका बनाने का तरीका अलग है और एक बिथवोन बनाते हैं उसका अलग तरीका है तो आज हम लोग बिथवोन के साथ सीखेंगे चीली बनाना तो यहां पर मैंने एक चिकन पूरा लिया है जिसे मैंने मीडियम पीसेस करवा लिये थे और यहां पर मैं पानी को बनने डाल दी हूं और उसमें नमक डाली हूं हाफ टीय स्पून और इसमें सारे चिकन को ढालकर पहले उबाल लेना है इसे तब तक उबालना है जब तक यह पक नजाए थोड़ा सौफ्ट हो जाए तब तक इसे उबालेंगे सारे चिकन के पीसेस को डालकर और ढाकी से पकालेंगे तो फ्रेंड्स अगर मेरी वीडियो को पसंद आए तो लाइक जरूर कर दे और यह मैंने लाशुन लिया है एक उसे बीस से कट करके से डूबो दिया है यह भी चिकन के साथ पक जाएगा तो इसका पल्प का हम लोग यूज करेंगे तो अब इसे ढग दिया मैंने और 15 मिन तक इसे पकाएंगे तो यह देखिए पहले में लासुन निकाल लेती हूं इसमें से और चिकन भी बिल्कुल पक चुका है तो अब हम लोग इसे भी निकाल लेंगे तो फ्रेंड्स आप लोग वीडियो तो देख लेते हैं पर लाइक करना भूल जाते हैं तो प्लीज आप लोग ध्यान से मेरी वीडियो को लाइक कर दे और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर दे तो चिकेन के पीसेस को मैं निकाल चुकी हूँ और यह जो पके हुए लसुन है उसके पल्प निकाल कर इसी चिकेन में डाल देंगे क्योंकि अब हम लोग इसकी मेरी नेशन की तैयारी कर रहे है तो लसुन की पल्प को मैंने निकाल लिया है और यहाँ पे मैं एक चमच सेजवान सॉस डाल रही हूँ इसका भी वीडियो में अपलोड कर चुकी हूँ और यह चिली सॉस है चिकेन चिली बन रहा है तो यह थोड़ा तीखा भी होगा तो यहाँ पे मैं चार से पाच चमच चिली सॉस डाल रही हूँ से कि जो सर्विंग अच्पून होता है उससे 2 चमच मैंने चीली सॉस लिया है और 2 चमच टोमेटो सॉस सर्विंग अच्पून से और दो टेबल स्पून में यहां पे सिर्का ले रही हूँ वाइट वेनिगर और दो टेबल स्पून में यहां पे सोया सॉस ले रही हूँ हैUh엔स के और अब मैं हमें पे नमख डाल रही हूँ यहाँ पर ठोड़ा ढालेंगे क्योंकि नम लोगों ने पहले पानी में भी डाल रक्क हुआ था तो चिकन हमारा पहले से थोड़ा साल्टी है और दो चम्मच मैं यहां पर कॉन फ्लार डाल रही हूं और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लगवग 20 से 30 मिनट तक इसे मैरिनेट होने के लिए छोड़ेंगे मैं यहां पर इसे आधे घंटे के लिए छोड़ूंगी 30 मिनट तो इसे ढख कर मैरिनेट होने के लिए छोड़ देते हैं और यह जो बचा हुआ पानी है जिसमें हमने चिकेन वाला था तो उससे थोड़ा सा पानी हम लोग निकाल लेंगे ग्रेवी बनाने के काम में यह आएगा और बाकी का पानी हम लोग साइट कर देंगे और यहाँ पर मैं तीन टेवले स्पून रिफार्ण आइल का यूज कर रही हूँ इसे सर्सो के तेल में नहीं पनाएंगे इसे रिफार्ण आइल में ही बनाएंगे और एक मीडियम साइज का प्याज मैंने ले लिया है उसे थोड़ा गोल्डन फ्राई कर लेंगे तो प्याज हमारा भून चुका है और एक लशुन मैंने लिया था मान लीजिए कि 15 जौए उसमें होंगी उसे मैंने फाइन चॉप कर लिया है और एक इंच अदरग का टुकड़ा है उसे भी मैंने फाइन चॉप कर लिया दो ग्रीन चीली है जिसे मैंने बीच से कट कर लिया है और अब इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, जादा नहीं ही फ्राई करना है, इसे हलका ही फ्राई करेंगे और यहाँ पे मैंने कैपसिकम डाला है और प्याज डाला है जिसे मैंने बड़े बड़े टुक्णों में कट कर लिया है और जिसे एक प्याज को मैंने बीज चार भाग भी काटा है और उपर के लेयर्स को निगाल कर दो तुक्णों में कट कर लिया है जैसे में आप देख रहे हैं कि क्यूप्स में एक कटा हुआ है उस तरह से ही और एक टमाटर है जिसके सारे बीज और पल्प मैंने निकाल लिये हैं उसे भी मैं बड़े टुक्रों में कट करके यहाँ पर डाल दी हूँ और अब अपना मेरिनेट वारा जितना भी चिकेन था वो इसमें डाल देंगे और इसे ढग ढग कर भूनना है जब तक कि इसका ओयल सेपरेट ना हो जाए तो इसे अच्छी तरह से भूनना है यहाँ पर यहाँ पर मैं बता दू फ्रेंड्स की एक प्याज के क्यूप्स मैंने कट किये थे और एक टोमेटो और आधी सिम्ला मिर्च की मैंने क्यूप्स कट किये थे और अब इसे ढखते हुए हमें पका लेना है तो यह देखिए भून चुका है लगभग इसे भूनने में हमें 5-7 मिनट लगा है और जो चिकन का पानी निकला था उसमें मैं यहाँ पर कॉर्ण फ्लार डाल कर मिक्स कर रही हूं तो मैंने यहाँ पर दो चमच यहाँ पर कॉर्ण फ्लार डाला है और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी गांठे न रहे कोई भी लंप्स नहीं रहे इसे अच्छे से मिक्स करके खोल लेना है और इसे हम लोग चिकन में डाल देंगे और अब इसे मिक्स करेंगे तो इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स करें क्योंकि चिकन हमारा सॉप्ट हो चुका है तो अभी इसे दो से तीन मिनट तक ढग कर और भका लेंगे ताकि कॉनफलार जो है वो हमारा अच्छे से पक जाए तो यह देखे कितना अच्छा लग रहा है और खुस्पू तो बहुत ही बेतरीन आ रही है हमारा चिकन चिली जो बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी हुआ है और थोड़े से मैं यहाँ पर कटी हुई हरी धर्या पत्ती डाल रही हूं और अब इसे भी मिक्स कर लेंगे इसमें और यहाँ पर आप नमक भी चक सकते हैं तो चलिए फिर ट्राइ कीजिए चिकन चिली को थेंक यू बाबाई हुआ है